यदि पार्टी मुझे योग्य समझेगी, मेरा दल मुझे योग्य समझेगा, मेरा नेतृत्व मुझे इस योग्य समझेगा और मुझे कोई ज़िम्मेदारी देगा तो मैं उसको निभाने के लिए निश्चित रूप से।
महागठबंधन में नीतीश कुमार जी नाराज़ चल रहे हैं, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है। कुछ पार्टी में और चल रही है, सुनने में आ रहा है कहीं छोड़ के कहीं बीजेपी में नहीं चले जाए, एनडीए में नहीं चल जाए, इस तरीके की कुछ कुछ खबरें आ रही हैं। क्या कुछ इस पर क्लियर करना चाहेंगे?
और चूँकि बौखलाहट है एनडीए के साथियों में कि ये इतना सशक्त गठबंधन है कि इसमें उनको अभी दिख रहा है कि केंद्र की सत्ता जो है वो जाने वाली है।
नमस्कार, आप लोग देख रहे हैं FOB NEWS और मैं हूं अभी माननीय विधायक मटिहानी के राजकुमार जी के साथ। और अभी आप लोगों को पता है कि लोकसभा चुनाव को लेके चारों बगल क्या माहौल है, इसी विषय में आज बात करने आई हूँ सर से। पर उससे पहले एक सवाल लूँगी सर से। सर का पूरा तीन साल कार्यकाल हो चुका है, उसके बाद अब चौथा साल स्टार्ट होने वाला है। ये तीन साल का कार्यकाल सर आपका कैसा रहा हमारे मटिहानी की जनता के साथ और साथ ही साथ हमारे बेगूसराय की जनता के साथ?
ये बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले तो आपको भी नववर्ष की शुभकामना और आपके माध्यम से पूरे अपने मटिहानी विधानसभा और अपने पूरे ज़िले वासियों को और पूरे प्रदेशवासियों को नववर्ष की बहुत बहुत शुभकामना है। हाँ, ये बिल्कुल सही है, तीन साल के बाद ये चौथा साल हमारा शुरू हो चुका है और ये साल आप तो जानते हैं शुरुआती के जो शुरुआत के डेढ़ साल रहे वो कोरोना ग्रस्त रहा, वो कई मामलों में हम सभी लोगों के लिए दुखदाई था, पीड़ादायक था, पूरे देश के लिए ही था, पूरी आवाम के लिए था और उसमें विकास के भी कई रास्ते रुके रह गए। लेकिन उसके बाद जो बाकी के डेढ़ साल हुए उसमें आ, मुझे इस बात का संतोष है कि मटिहानी विधानसभा के अंतर्गत बहुत ही संतोषजनक माननीय नीतीश कुमार जी की आ, जो उनकी कार्यशैली है उसकी बदौलत, जो उनका स्नेह रहा मटिहानी विधानसभा पर, उसकी बदौलत मटिहानी विधानसभा में चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो, सड़कें हो, ये सभी चीज़ों में काफ़ी संतोषजनक और अभूतपूर्व कार्य किए गए हैं।
जहाँ तक आपने कोरोना की बात की और सही बात है, कोरोना में बहुत सारे चीज़ ऐसे हुए जो लोगों ने उम्मीद नहीं किया था। लेकिन सर बेगूसराय की जनता और मैं भली भांति उसकी सबूत हूँ कि आपने कभी ये नहीं समझा कि ये कोरोना काल था। आपने उस समय भी उतना काम किया जितना कि बहुत सारे लोग नहीं किए और घर से निकलते भी नहीं थे। और साथ ही साथ आपने बहुत सारे उस समय चैलेंजेस लिए कि मुझे मटिहानी में ये सब विकास करने हैं और आपने करके भी दिखाया। और आने वाले अब नया साल जो अभी शुरू हुआ है, चौथा साल अभी आपका है, क्या कुछ आपने सोचा मटिहानी में विकास किया और क्या कुछ अभी आगे करना है अभी आपको?
देखिए, अभी जो मटिहानी में अभी भी बहुत सारी आधारभूत जो संरचनाएँ हैं और ख़ास करके आधारभूत संरचना में सड़क की जो व्यवस्था है वो कमोबेश पचानवे प्रतिशत सड़कों की हालत बिल्कुल ठीक हो चुकी है। बाकी रही सही जो सड़कें हैं उन सभी का टेंडर इसी महीने में अभी हो चुका है। मात्र हमारे विधानसभा क्षेत्र में जो मेरे संज्ञान में है, दो मुख्य सड़कें हैं जिनका टेंडर की प्रक्रिया में है, वो भी एक सप्ताह के अंदर में हो जाना चाहिए। तो इस ओर काफ़ी प्रगति हुई है और मुझे लगता है कि इसमें हम लोग इसी वित्तीय वर्ष में सफल हो जाएँगे। स्वास्थ्य के क्षेत्र में काफ़ी कार्य हो रहे हैं। आपने देखा है कि मटियानी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का कार्य भी काफ़ी प्रगति पे है। कल मैं सामो गया था, सामो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र का भी जो कार्य है बहुत ही तेज़ी से और बहुत प्रगति के ऊपर है। तो कार्य सारे हो रहे हैं और हम तो हैं जितनी कार्य और जितने जो अभी प्रगतिशील कार्य है उन सब की पूर्णा होती हो, सब कार्य पूर्ण हो और उसके बाद आगे की जो योजना बनेगी हम लोग क्षेत्र के विकास के लिए अन्य चीज़ों पे भी हम लोगों ने अपनी तरह से तय किया हुआ है जो सरकार के माध्यम से कार्य कराना है। और जहाँ तक मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास के माध्यम से जो योजनाएँ कार्यान्वित कार्यान्वित होनी है, जो मेरे माध्यम से है, उसमें भी हम लोग पूरे न्यायपूर्वक हर पंचायत को ध्यान में रखते हुए और उस पंचायत की ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए पंचायत वासियों के सहमति से कि उनकी किस चीज़ की उनकी सबसे अधिक आवश्यकता है, उसको ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने अपने मुख्यमंत्री विकास कोष का आ, उसका जो है डिस्ट्रीब्यूशन है आ, पूरी तरह से किया है। इस बार का फंड बचा हुआ है, उसमें भी हम लोग वही करने जा रहे हैं।
ये बात तो आपने बिल्कुल सत्य कहा और लगातार आप जायजा करते रहते हैं, ये तो बेगूसराय की जनता इसकी भली भांति सबूत भी है। चलिए आ जाते हैं अब राजनीतिक मुद्दा पे। सर, अभी जो है लोकसभा के सीटों को लेकर लगातार मीटिंग हो रहा है। जैसा कि बेगूसराय के लोग आस लगा के बैठे हुए थे और लेकिन अब उसमें जो रुझान आया है, ना कांग्रेस को ना सीपीआई को किसी की कोई सीट नहीं मिलने वाली है और साथ ही साथ अब बचे जदयू और राजद। तो जदयू में स्वर्ण और भूमिहार समाज से आपका बहुत बड़ा चेहरा सामने उभर के आता है। और
पहली बात तो क्लियर कर दूं मैं आपको कि ये सब जो सीट का बंटवारे की बात है और जो गठबंधन की क्या स्थिति है, ये सब मीडिया का अपना अपना कयास है। अभी कहाँ पे क्या होगा ये पूरे जो ऊपर के स्तर के लोग हैं वो तय करेंगे। जहाँ तक मेरी बात है, मेरी ऐसी कोई महत्वाकांक्षा नहीं है, लेकिन यदि पार्टी मुझे योग्य समझेगी, मेरा दल मुझे योग्य समझेगा, मेरा नेतृत्व मुझे इस योग्य समझेगा और मुझे कोई जिम्मेदारी देगा, तो मैं उसको निभाने के लिए निश्चित रूप से आगे आऊँ।
सर, जहाँ पे महागठबंधन की बात कर रहे हैं, उस महागठबंधन में नीतीश कुमार जी नाराज़ चल रहे हैं और साथ ही साथ जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया है, उसको लेके क्या कुछ पार्टी में और चल रही है और साथ ही साथ क्या उनको एक पद मिलेगा या नहीं, जिसको लेके नाराज़ भी चल रहे हैं और ये भी आ, सुनने में आ रहा है कहीं वो बीजेपी में नहीं चले जाए, एनडीए में नहीं चल जाए, इस तरीके की कुछ कुछ खबरें आ रही हैं, क्या कुछ इस पे क्लियर करना चाहेंगे आप?
देखिए, कम से कम हमको इतना विश्वास है कि आज के जो आप सोशल मीडिया के लोग हैं, ये गोदी मीडिया द्वारा फैलाए जा रहे प्रपंच में आप लोग ना पड़ें। ये पूरी तरह से इंडी गठबंधन को, जदयू को संदेह के घेरे में लाके जनता को गुमराह करने की साजिश है। इंडी गठबंधन पूरी तरीके से इंटैक्ट है। हमारे नेता को, हमारे दल को किसी भी प्रकार की कोई रंजिश नहीं है। हम लोग अपने तरीके से अपनी रणनीति के साथ कार्य कर रहे हैं और चूँकि बौखलाहट है एनडीए के साथियों में कि ये इतना सशक्त गठबंधन है कि इसमें उनको अभी दिख रहा है कि केंद्र की सत्ता जो है वो जाने वाली है, वो जा रही है। इसीलिए इस तरीके का संदेह फैला के लोगों के मन में भ्रम की स्थिति लाना चाहते हैं ताकि लोग विचलित होकर इधर उधर सोचें। ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा है। पूरी तरह से हम लोग इंटैक्ट हैं, पूरी मजबूती के साथ। जितने भी इंडी गठबंधन के साथी हैं, सब लोग मजबूती के साथ, एक प्रोग्राम के साथ, एक लक्ष्य के साथ हम लोग कार्य कर रहे हैं।
जदयू से भी बहुत बड़े बड़े चेहरे सामने आ रहे हैं, क्या पार्टी आपको मौका देगी? अगर मौका देती है तो क्या बेगूसराय में यहाँ के लोकल जो है वो सांसद बनेंगे? क्योंकि पहले से बाहर के लोग यहाँ पे सांसद बनते आए हैं।
देखिए, ये तो मैंने अपनी बात तो पहले ही कह दिया, पार्टी जो जिम्मेदारी देगी उसका निर्वहन मैं करूँगा। अब जहाँ तक लोकल और बाहरी का सवाल है, ये तो यहाँ की जनता तय करती है और निश्चित रूप से अगर कोई संसदीय क्षेत्र होता है तो वहाँ के जो वहाँ की जो जनता होती है वो चाहती ज़रूर है कि उसके अपने उसी संसदीय क्षेत्र का व्यक्ति उनका प्रतिनिधित्व करे जो उस संसदीय क्षेत्र से भली भांति वाकिफ़ है, उनकी आ, आ, उनके दुख दर्द में हमेशा शामिल रहता है, उनकी समस्याओं से वाकिफ़ है, तो उनको लोग निश्चित रूप से चाहते हैं और ये आ, ये चाहत जनता की कोई बुरी भी नहीं है। दल को भी इस चाहत के अनुरूप कोई दल कार्य करता है, कोई नहीं करता है, लेकिन ये सब तो आगे की बात है। मुझे जहाँ तक जिम्मेदारी मिलेगी, इंडी गठबंधन का कोई भी साथी होगा, चाहे वो किसी भी दल का होगा, तो हम पूरी निष्ठा और ईमानदारी के साथ उस गठबंधन के साथी को जिताने का प्रयास करेंगे।
तो ये थे राजकुमार जी और आप लोगों ने इनका भी बयान सुन ही लिया। अब आने वाले समय में देखते हैं क्या कुछ देखने को मिलता है बेगूसराय में। तो इस तरीके के खबर से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहे, जिसका नाम है FOB NEWS. इसी तरीके की किसी और राजनीतिक खबरों के साथ आपके साथ मिलते हैं।